Good morning student. Today we will talk about conservation of water, पानी का संरक्षण। तो लेसन को शुरू करने से पहले कि हम पानी का संरक्षण कैसे करें, उससे पहले हम ये देखें कि पानी के संरक्षण करने की आवश्यकता क्यों है। तो बच्चों, एक रिपोर्ट में कहा गया है कि 2030 तक पानी की मांग दोगुनी हो जाएगी और आज भी करोड़ों लोग पानी की समस्या का सामना कर रहे हैं। और 2030 तक नीति आयोग की रिपोर्ट है कि 2030 तक जो कुल आबादी है उसका जो 40% है उससे पीने योग्य पानी नहीं मिल पाएगा। अब सोचिए कितनी भयानक स्थिति आने वाले वक्त में हो रही है। अब ऐसा क्यों हो रहा है? सबसे पहले तो बच्चों आप ये देखो कि जो पॉपुलेशन है वो लगातार बढ़ रही है और जो source of water हैं वो लगातार कम हो रहे हैं। बहुत सारे source of water जो हमारे आसपास हैं वो तो सूख चुके हैं। चाहे आप नदियों को ले लो, आप अंडरग्राउंड वाटर ले लीजिए, आप कुएँ देख लीजिए, ठीक है, आप झील हैं आपके आसपास, तो सब जगह पानी की लगातार कमी दर्ज की गई है। तो जब इतनी भयानक स्थिति है तो कैसे पानी का संरक्षण किया जाए? पहले तो हम ये देखें कि हमारे घरों में जो हम घर में पानी यूज़ करते हैं वो कितना करते हैं। देखिए, शावर 16.8%, फॉसेट, ठीक है, फॉसेट जो है होता है टोंटी से जो पानी आपका बहुत ज़्यादा आप यूज़ करते हो 15.7%, क्लॉथ्स वॉशर 21.7%, अदर 5.3%, लीक्स 13.7%, टॉयलेट 26.7%। इतना पानी हम यूज करते हैं, जबकि हम पीने में और खाना बनाने में और जो चीज़ें रह गई हैं उनमें सिर्फ 5.3% ही वाटर का यूज़ करते हैं, बाकी सब चीज़ों में हमारा इतना पानी खर्च हो रहा है। तो हम देख सकते हैं कि हम कहाँ पे पानी का जो है बचाव कर सकते हैं, कहाँ पर पानी को कम कर सकते हैं। टॉयलेट आजकल अलग तरह की सीटें आ गई हैं जिनमें पानी की खपत कम होती है। शावर का हम देखें कि कम से कम हम उसका यूज करें। क्लॉथ्स वॉशर हम देखें कि इसमें जो भी आजकल मशीनें आ रही हैं उन्हीं में पानी ज़्यादा खर्च होता है, तो उसमें लोड के हिसाब से हम पानी का यूज करें। तो ये एक चीज़ मैप है जिसके थ्रू आप थोड़ा जान सकते हो कि कैसे हम पानी को जो हमारे घर में यूज हो रहा है वो कहाँ कहाँ कितना हो रहा है और कहाँ हम पानी को बचा सकते हैं। अब देखिए बच्चों कि आप जा, हम देखते हैं कि हमारे बाथरूम में देखिए सबसे पहले turn off tap while brushing teeth. जब आप ब्रश करते हो तो कई बार बच्चे या बड़े, कई बार क्या होता है कि हमारा नल खुला रहता है और हम ब्रश कर रहे होते हैं, तो ये बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि आने वाला वक्त जो है पानी की बहुत बड़ी क्राइसिस को लेके आ रहा है और आज हम इसको बचा सकते हैं। सेकंड देखिए, take शॉर्टर बाथ, ठीक है, टेक शॉर्टर बाथ यानी पानी का कम से कम यूज हम नहाने में भी करें। Turn off tap while applying soap, जब आप स-, अ, नहाते समय या जब हैंड वॉश कर रहे हैं, ठीक है, तो उस समय जब आप साबुन का यूज़ करते हैं तो उस समय भी आप टैप को जो है वो बंद करें। जितना आपको जहाँ यूज करना है सिर्फ उतना ही यूज करें, पानी का को वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है। Turn off tap after each use, ठीक है। अब उसके बाद जब भी हम बाथरूम में, ठीक है, पानी का जो भी हम यूज कर रहे हैं, after every, after each uses, प्रत्येक यूज के बाद हम देखें कि जो आपका टैप है वो सही से बंद है कि नहीं है। ये हमारी ड्यूटी बनती है। प्लांट्स को अगर हमें वाटर देना है तो हम कैन का यूज करें, ना कि पाइप का। कैन का यूज करेंगे तो हम जितनी आवश्यकता है उतना ही पानी देंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सेव वाटर लिखा है, the world is in your hand. जो वर्ल्ड है, जो संसार है, वो आज आपके हाथों में है। आप इसे बहुत ही सीरियसली इस चीज़ को लें कि कैसे हम पानी का कम से कम यूज़ करें, जिसके थ्रू हम आने वाले वक्त में और आने वाली पीढ़ी के लिए पानी को बचा सकें, क्योंकि पानी के बिना जीवन असंभव है। ये बात कंफर्म है। हम जानते हैं कि बिना पानी के कुछ भी नहीं हो सकता है। अगर पानी है तो जीवन है। अब जब इतनी बहुमूल्य चीज है तो हम इसे क्यों इस तरीके से हम वेस्ट कर रहे हैं, ये हमने आज सोचना है। तो बच्चों इसे बहुत ध्यान से देखिएगा। और उसके बाद कुछ क्वेश्चन है। देखिए पहला क्वेश्चन है, जैसा कि मैंने आपको बताया, मैंने आपको source of water, जब मैंने इसको, अ, स्टार्ट किया था तो source of water के बारे में बताया था कि source of water क्या-क्या है हमारे। तो आपके आसपास आप देखते हैं कि रिवर है, ठीक है, लेक्स, झीलें हैं, पॉन्ड्स हैं, स्ट्रीम, ठीक है, रेन वाटर जो कि सबसे बड़ा सोर्स है। अब रेन वाटर को अगर हम देखते हैं, हम देखते हैं कि जब लगा बारिश का मौसम होता है तो बाढ़ आती है कई जगह और वो पानी सारा वेस्ट हो जाता है। हमारे पास कोई सोर्स नहीं होता है कि हम उस पानी को बहने से बचा सकें। उसे हम अंडरग्राउंड, अ, जो जल का स्तर है उसको इंक्रीज करने में हम उसका यूज करें, उसके बारे में हमें सोचना चाहिए कि वो पानी बहे ना। तो ये एक बहुत बड़ा सोर्स है जिससे हम अंडरग्राउंड वाटर लेवल को हम इंक्रीज कर सकते हैं। तो ये हैं।
source of water. तो पहला क्वेश्चन है वाई इज वाटर इंपॉर्टेंट। तो आपको मैंने इस बात का भी जिक्र किया कि जीवन, पानी जो है वो जीवन है, ठीक है। तो हम ये कह, मैंने क्वेश्चन का आंसर लिखा है, life can not be imagine without water. Life की कल्पना भी नहीं की जा सकती बिना पानी के। Second question, what are the uses of water. तो what are the uses of water, पानी के यूज क्या हैं ये भी मैं बता चुका हूं, लेकिन आप इसको और भी थोड़ा सोच के कि आप घर में किस किस तरह तरह से कहाँ कहाँ पानी का ज़्यादा से ज़्यादा यूज करते हैं जिसको कम किया जा सकता है। तो पहले तो ये देखें कि वो यूजेज क्या है, उनको आप सोचें, सर्च करें, कॉपी में लिखें और उसके बाद सोचें कि हम कैसे पानी के यूज को कम कर सकते हैं। Third question is what are the source of water. ठीक है, पानी के what are the source of water, तो ये भी मैंने बता दिया अभी। सबसे पहले इसी के बारे में चर्चा हो गई है, लिखा है river, lakes, pond, stream, rain water, well. Okay, fourth one is how will you save water. तो आप कैसे पानी को बचाओगे। तो मैंने वही आपसे पहले कहा, ठीक है, सेकंड नंबर, अ, जो क्वेश्चन है हमारा कि पहले तो हम ये देखें कि हम पानी का यूज कहाँ कहाँ कर रहे हैं, कहाँ ज़्यादा कर रहे हैं, कहाँ कम कर रहे हैं, उसको आप कॉपी में राइट डाउन करोगे। उसके बाद आप जब वो लिस्ट बना लोगे, उसके बाद आप सोच सकते हो कि हम पानी का सेव कैसे कर सकते हैं, कैसे हम पानी को बचा सकते हैं, क्या हम ऐसा करें कि जिससे हम पानी को बचा सकते हैं। तो ये भी आपने स्वयं करना है। ये दो क्वेश्चन आपके लिए हैं, तो आपने इसे कंप्लीट करना है। तो चलिए बच्चों, conservation of water is very important topic और इसे बहुत ध्यान से देखिए, इसके बारे में सोचिए और इसे आज से ही अप्लाई कीजिए। धन्यवाद।